अगर आप भी फ़्लाइट में ऐसे फ़ाइट देखोगे तो आपके क्या रिएक्शंस होंगे, आप क्या करोगे? क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसी फ़ाइट में पड़कर सब कुछ ख़राब कर देते हैं। Hi guys, welcome back to my video. आज हम लोग जा रहे हैं कैलकाटा अपनी फ़्लाइट लेकर। मॉर्निंग की हमारी फ़्लाइट है और हम लोग बिल्कुल है रेडी। जाने से पहले मेरे को गुची और ब्राउनी को बाय करना बहुत ज़्यादा बुरा लगता है क्योंकि वो दोनों ही सैड हो जाते हैं, इसलिए मैं भी सैड हो जाती हूँ। यहाँ पर हम काफ़ी सारे अपने बैग्स लेकर जा रहे हैं क्योंकि तीन चार दिन के लिए हम लोग जा रहे हैं और हमारा जो देवर है हम सबके पैर छू रहा है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा स्वीट है और उसने वादा किया है वो घर का पूरे अच्छे से ध्यान रखेगा। एयरपोर्ट में हम लोग पहुंच गए थे, लेकिन आगे क्या होने वाला था ये हम में से किसी को भी नहीं पता था। मेरे बैग पर लग गया था फ्रेजाइल का टैग क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और बहुत ही प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स आ रहे थे पिक्चर्स क्लिक कराने के लिए। बहुत अच्छा लगता है उनके साथ पिक्चर्स क्लिक कराना और यहाँ पर फैंस से मिलना, उनके साथ फोटोज़ क्लिक कराना सबसे अच्छा पार्ट होता है मेरे दिन का। और मॉर्निंग की शुरुआत कुछ ऐसे ही हुई। उसके बाद हम लोग अपनी बस में चढ़े क्योंकि हमारी फ़्लाइट बहुत जल्दी बोर्ड हो गई थी। ये तो मुझे भी यकीन नहीं हो रहा था इतनी जल्दी बोर्ड क्यों हुई थी, लेकिन फ़्लाइट में ये सब होने वाला था ये भी मुझे नहीं पता था। तो हम लोग फ़ोन में बातें करते करते अपनी सीट्स पर बैठ गए थे क्योंकि सभी फ़ोन में काफ़ी ज़्यादा बिजी थे। मॉर्निंग में तो सुबह सुबह सभी को कॉल्स आती हैं, तो सब अपनी अपनी जगह बिजी थे। उसके बाद हमने एयर इंडिया देखी जो कि हमारी फ़्लाइट नहीं थी, हमारी फ़्लाइट थी इंडिगो। लास्ट मोमेंट में बुक करी थी, इसीलिए हमने इंडिगो बुक करी थी। वैसे भी दो घंटे का सफ़र था, क्या बड़ी फ़्लाइट बुक करते। प्राइम एयर की एक फ़्लाइट दिखी थी, मुझे समझ नहीं आ रहा था ये कौन सी फ़्लाइट है। उसके बाद हम लोग बस से बाहर निकले और निकल पड़े अपनी फ़्लाइट के लिए, जहाँ पर मैंने काफ़ी सारी पिक्चर्स क्लिक कराई क्योंकि बहुत लंबी क्यू थी, तो मैंने सोचा इस क्यू का फ़ायदा उठाया जाए और अपनी पिक्चर्स क्लिक कराई जाए। तो अगर पिक्चर्स क्लिक कराने के साथ साथ मैंने अपनी वीडियो भी रिकॉर्ड की। उसके बाद मैं lakhan सब ऊपर चले गए, सबका एक एक करके टेक लिया जा रहा था। पता नहीं ये टेक क्यों लिया जा रहा था, इतनी फैशनेबल इस वीडियो को क्यों बना दिया था। लेकिन ये ट्रिप बहुत अमेजिंग था क्योंकि हम स्पेशली माता रानी के दर्शन करने जा रहे थे कलकत्ता और अपने सब्सक्राइबर से मिलने भी जा रहे थे। यहाँ पर मैंने lakhan को अपना आई मास्क दे दिया था क्योंकि lakhan को नींद की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, इसलिए मैंने lakhan को अपना आई मास्क दे दिया था। उसके बाद जो हुआ वो तो देखने लायक ही था। By God, flight take off कर चुकी थी, लेकिन मुझे हमेशा टेक ऑफ के टाइम डर लगता है। मैं माता रानी को और हनुमान जी को बहुत याद करती हूँ इस बीच, और मैं कब सो गई मुझे भी नहीं पता। सबसे अच्छी बात ये लगती है जब तीनों सीट्स हमारी हो, मैं सो जाती हूँ एक तरफ पैर करके एक तरफ सर करके। वहीं मैं lakhan की तरफ पैर करके और अपनी बहन की तरफ सर करके कभी चेंज करके सो रही थी। यहाँ पर हम सब सो गए थे, लेकिन फाइट देख के ना मेरी आंखें खुल गई। हमारे ही टीम मेंबर्स में होने लगी फाइट। अगर आप भी ऐसी फाइट देखते हो तो आप क्या करोगे? मैं तो यही बोलूंगी कि आप इनके बीच में बिल्कुल मत पड़ना क्योंकि आपको दोनों साइड की स्टोरीज नहीं पता। आप बस एक चीज़ कर सकते हो कि कैबिन क्रू को बोलो कि फ्लाइट लैंड होते ही पुलिस को बुलाया जाए और बात को सॉर्ट किया जाए। फ्लाइट में फाइट करना बहुत ही गलत बात है क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे भी होते हैं उस फ्लाइट के अंदर जिन पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, कमेंट्स करके बताना। Bye bye, love you all.
Why are you yelling? Because you are yelling on us.